हाँ जी, हे हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप मेरे सारे भाई बहन बढ़िया ही होंगे। तो भैया मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन क्या देखने को मिल गया, फिर से हाई तोबा चलने लगा है मार्केट में। लोग बात कर रहे हैं कि भैया मार्केट तो गयो और जिस खड्डे से bitcoin अभी निकल के आया है उसी खड्डे में bitcoin वापस से जा सकता है, मतलब कि बावन तिरपन चौवन हजार के वापस से दर्शन हमें देखने को मिल सकते हैं। ऐसा मैं नहीं, बहुत सारे मार्केट के पंडित बात करें, लेकिन इस बात में कितना दम है, कितनी सच्चाई है, क्या bitcoin वापस से इतना गिर सकता है या फिर एक छुटपुट करेक्शन दिखा के bitcoin एक हैवी रैली हमें आगे दिखाने वाला है। इन सब बातों पर डिस्कस करेंगे और मार्केट की जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई उनको भी देख लेंगे। तो चलते वीडियो को शुरू करते हैं। और मेरे भाई अब तो यार टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। देखो कल भी आपने डेमो देख लिया कि जैसे मार्केट की इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आई मैंने तुरंत शेयर करी और उसके बाद में मार्केट में किस तरीके का रिएक्शन देखने को मिला आपको पता ही होगा। तो इसलिए बार बार कहता हूं अब तो समझ जाओ, समझदारी का काम है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, एड फ्री है, दिन की चार पांच पोस्ट से ज्यादा पोस्ट नहीं देखने को मिलती है। तो जाता ही क्या है टेलीग्राम ज्वाइन करने को, मैं तो समझ में नहीं आ रहा अभी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपको मिल जाएगा, जाओ और आज तुरंत ज्वाइन कर लो। बात करें अगर ओवरऑल मार्केट के बारे में तो भाई साहब ओवरऑल मार्केट थोड़ा लाल लाल आपको देखने को मिल रहा होगा। और bitcoin की बात करें तो देखो हमने कल क्या डिस्कस करा था कि bitcoin अगर हमें यहां पर देखने को मिलेगा तब हम वेट एंड वॉच की सिचुएशन रखेंगे और मैं तो हल्का फुल्का लूंगा और मैंने लिया भी। ये देखो टेलीग्राम पर मैंने शेयर कर दिया था, लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास का प्रॉफिट मैंने बुक करा था। और अभी भी ऐसा नहीं है कि एकदम से कोई रोना रानी चालू हो गया। ये तो क्या हुआ, ये जो हमें थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला है ना, ये इस न्यूज की वजह से हुआ है जो कि कल मैंने टाइम पर आपके साथ शेयर भी कर दिया। अच्छा एक अलर्ट भी दिया था कि भैया देखो यहां पर कहीं ना कहीं जो हमारा ये सपोर्ट है वो थोड़ा सा वीक होते हुए दिख रहा है, जब तक दो ग्रीन कैंडल नहीं दिखेगी जो कि बनी नहीं, उसके बाद में हमें चौवन आठ सौ यानी कि मोटा मोटा पैंसठ हजार तक भी देखने को मिल सकता है। और फिर इसके बाद में देख सकते हो कि तीन नेगेटिव अपडेट आई, पहली, दूसरी और तीसरी। अब इनको एक एक करके समझाता हूं कि भैया मार्केट के लुढ़कने के क्या चांसेस है और क्या bitcoin यहां पर वापस से एक अच्छा बाउंस बैक दिखा सकता है। डेफिनेटली यार दिखा सकता है। bitcoin अभी अपने बुल रन के बिल्कुल फर्स्ट फेज में चल रहा है और मेरे भाई हाल्विंग हो चुकी है, इतनी बड़ी बड़ी बाइंग चल रही है इंस्टीट्यूशन की, अब नेगेटिव होके होगा ही क्या। अगर bitcoin गिरता भी है तो वो एक अपॉर्चुनिटी है स्पोर्ट वालों के लिए। तो मैं तो I swear इस चीज का पता नहीं तीन चार दिनों से वेट कर रहा था। मैंने जब चौवन हजार पे बीटीसी था ना तब भी आपके सामने लाइव ट्रेड ओपन करी थी। और एक बार bitcoin मेरे आई कैचिंग लेवल जो कि सीएमई गैप है, सीएमई गैप छूटा हुआ था ना यहां पर देख लो साठ इकसठ के आसपास, तो एक बार bitcoin इस लेवल्स के आसपास आ जाए, चाहे बासठ ही आ जाए, मैं तो ये कह रहा हूं भैया वहां पर एक अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी बन रही है। और यहां पर तो मैं तो नहीं छोड़ूंगा। देखो सीएमई गैप इंपॉर्टेंट होता है, आया इसके आसपास बासठ इकसठ जो भी वॉट एवर सिक्सटी थ्री भी आ गया तो भी कोई डरने वाली बात नहीं है, उठाओ, मैं तो ये कह रहा हूं। और सीएमई गैप के बाद में हमेशा देखा गया है कि उसके बाद तो एक मेजर पंप देखने को मिलता ही है। स्पोर्ट के अंदर अच्छा खासा आपको ये मौका मिल रहा है, पता नहीं फिर आपको कब मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि वैसे भी एक कॉमन सेंस की बात होती है, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, पाँच महीने हो चुके हैं। पाँच महीने से bitcoin रेंग ही रहा है और पाँच छह महीने तक अगर bitcoin रेंगता है उसके बाद में पता ही है कि किस तरीके का मूव आता है, तो वो मूव हमें अगस्त सितंबर तक देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर डरना नहीं है, इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाना है और अगर आपने ऑलरेडी बाय करके रखा है तो कोई बात नहीं। देखो एक चीज तो ये कि कल इतने सारे इनफ्लो देखने को मिल रहे थे, इसका असर तो गनीमत है कि आना ही था, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। दूसरी चीज ये कि भैया जो एमटी गॉक्स है उसका रोना वापस से स्टार्ट हो गया है, यानी कि यानी कि अब काफी हमें ट्वीट्स और चीजें देखने को मिल रही है कि भैया एमटी गॉक्स जो है उसका पैसा हमें मिल गया है और अब वो क्रैकन के ऊपर आ रहा है वगैरह वगैरह। तो ये कहीं ना कहीं नेगेटिव प्रेशर मार्केट के ऊपर डाल रहा था। और फिर उसके बाद आ गई एक ये धांसू खबर कि भैया काफी बड़ा एक्सचेंज है डी वाई डी एक्स, ये कॉम्प्रोमाइज हो गया, यानी कि इसके ऊपर भी हैकिंग अटैक हुआ। गनीमत है कि कोई फंड लॉस्ट होने वाली कोई बड़ी अपडेट नहीं निकल के आई है, लेकिन हाँ हैकिंग अटैक हुआ है, डीएनएस अटैक हुआ है, जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा मार्केट के लिए एक चिंताजनक और नेगेटिव बात है। तो जितने भी लोग इस एक्सचेंज को यूज करें, फिलहाल अपना जो फंड है वो मूव कर लो या फिर थोड़ा सा इसके ऊपर Trading करने से फिलहाल फिलहाल बचो, ठीक है। तो ये भी दूसरी इंपॉर्टेंट और नेगेटिव खबर निकल के आई थी और तीनों खबर मैंने टेलीग्राम पर आपको बता दी। अब I hope आपको समझ में भी आ गई होगी कि इनका क्या असर पड़ने वाला है। और bitcoin की बात मैंने आपको बताई थी कि भैया एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, यहाँ पर अल्टीमेटली हमारे पास तिरसठ हजार के आसपास एक काफी इंपॉर्टेंट जोन है, सपोर्ट जोन, तो घबराने वाली इतनी कोई बात नहीं है। ये तो अपॉर्चुनिटी bitcoin दे रहा है फिर से उन लोगों को जिन्होंने यहाँ पर तिरपन चौवन के आसपास मिस कर दिया था। और आपकी तो भैया आने दो, आपकी तो तगड़ा ही लेवरेज लेंगे, ठीक है। अब देखो स्पॉट bitcoin ईटीएफ की Trading लाइव होने के छह महीने के बाद में ये अपडेट निकल के आई है ऑफिशियली कि भैया जो इथीरियम की ईटीएफ है उसकी भी Trading लाइव हो चुकी है। और एक काफी इंपॉर्टेंट बात कि पहले ही दिन इसकी जो Trading वॉल्यूम है वो एक बिलियन डॉलर को पास कर गई है, यानी कि पहले ही दिन इसके अंदर एक बिलियन डॉलर से ज्यादा की हमें Trading वॉल्यूम देखने को मिली, जो कि सच में काफी बड़ी बात है। और अभी एनालिस्टों का यह मानना है कि साहब इस इथीरियम ईटीएफ की Trading से होगा क्या, इससे होगा ये कि मंथली एक बिलियन डॉलर का जो इनफ्लो है, जो पैसा है वो इसके अंदर आ सकता है। और अगर बिलियन बिलियन डॉलर अगर मंथली आएंगे तो आप समझ लो कि भैया कहां पर प्राइस जाने वाली है। तो ये कहीं ना कहीं एक खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो कि इथीरियम में एक अच्छी खासी होल्डिंग बना के रखे हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई इथीरियम की ईटीएफ की। और भैया ये कोइनेक्स वाले क्या कर रहे हो, आज लास्ट डेट पड़ी है चौबीस तारीख की, इंटरेस्टेड हो तो इस कैंपेन का लिंक मैंने कल के वीडियो में भी डाल दिया था, आज के वीडियो में भी डाल दूंगा। अगर आप इस एक्सचेंज पे जाके पचास डॉलर भी डिपॉजिट करते हो और पांच ट्रेड छोटी मोटी ले लेते हो तो दस डॉलर का आपको बेनिफिट आराम से मिल जाएगा। तो ये उन लोगों के लिए अच्छा होगा जो कि बेचारे कम अमाउंट के साथ में कुछ अच्छा रिवॉर्ड पाना चाहते हैं। पचास डॉलर डिपॉजिट करते ही यहाँ पर पांच छोटी मोटी ट्रेड लेनी है और दस डॉलर का आपको विड्रॉलेबल रिवॉर्ड मिल जाएगा। और एक बार इस कैंपेन की जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है इसकी डिटेल जाके पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा। और बाकी ये कल चीजें समझाई थी। अगली खबर की बात करें तो भैया ये कैटेगरी जो है सच में इस बुलरन में काफी अच्छा हमें परफॉर्मेंस दिखा सकती है, आरडब्ल्यूए कैटेगरी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, ओंडो ने इस बात का पुख्ता प्रूफ दिया है ओंडो के अंदर, तो भैया गजब का प्रॉफिट निकाला है मैंने तो। देखो देखो आरडब्ल्यूए कैटेगरी जो है वो रियल वर्ल्ड एसेट से जुड़ी हुई है और रियल वर्ल्ड एसेट से जुड़ी हुई है, यानी कि एक तो फिजिकल प्रेजेंस हो गई और एक वर्चुअल प्रेजेंस हो गई, तो कैटेगरी में काफी अच्छा दम है। अभी क्या होने जा रहा है कि एथेना जिनका खुद का सिंथेटिक डॉलर है भैया, वो अपना एक काफी बड़ा अमाउंट जो कि इनका रिजर्व का होगा 235 मिलियन डॉलर ये क्या करने जा रहे हैं अभी as a reserve, as a collateral RWA category में डालने वाले हैं। यानी कि इनका जो रिजर्व एसेट ऑप्शन फंड है वो अभी ये आरडब्ल्यूए कैटेगरी के अंदर डालना चाह रहे हैं। और उसी से जुड़ी हुई एक खबर है कि भैया ब्लैक रॉक जो है वो इनको कह रहा है कि भैया देखो आप पैसा डाल ही रहे हो तो इससे अच्छा है हमारा जो टोकनाइज बिल्ड फंड है उसके अंदर डाल दो। तो यहाँ नहीं कि कहीं ना कहीं ब्लैक रॉक ने इनको पिच करा है अपने फंड को लेकर। और मुझे ऐसा लगता है कि देखो इथेना भी एक काफी बड़ा मार्केट में नाम है, तो यहाँ पर अगर ये डीफाई आरडब्ल्यू कैटेगरी इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहा है तो इनको पता ही है कि आगे आने वाले समय में इस कैटेगरी का कितना बूम हो सकता है। अगर खुद एक मार्केट प्लेयर, अगर खुद एक प्रोजेक्ट किसी दूसरी कैटेगरी में जा रहा है, इन्वेस्ट कर रहा है, तो आप समझ लो वहां से क्या मतलब निकल के आ रहा है। तो मैं ओंडो को लेकर इसलिए काफी बुलिश हूं और पहले भी बुलिश था। और ऐसा नहीं है कि भैया बुलिश होने के बाद में कुछ हुआ ही नहीं, फुस हो गया। अरे अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है, मैं खुद भी प्रॉफिट कमाया हूँ और आप भी कमाए होंगे, ठीक है। तो ये बात हो गई भैया, काफी अच्छी खबर आई है इस कैटेगरी के लिए। और बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही था, कोई ऐसी खास अपडेट निकल के नहीं आई। तो आई होप आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।